नमस्कार सभी का। वास्तु के अनुसार जो मेटल Strip है, कलर टेप्स है, डिव्स है, स्टड्स है, स्कैनर्स है, इन्हें हम कैसे यूज करते हैं, कौन सी दिशा में हमें प्लेस करना चाहिए और कितने सारे के वेराइटीज अवेलेबल हैं, ये आज के वीडियो में हम जानेंगे। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह आपको vastu related tips and remedy products कैसे यूज करने ताकि हमारे जीवन में आप ट्रांसफॉर्मेशन ला सके, इनसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। सो, सबसे पहले रेमेडीज में आते हैं। रेमेडीज में सबसे पहले आते हैं फाइव एलिमेंट मेटल Strip, जिनके द्वारा आप negative toilets and negative entrance को ट्रीट कर सकते हैं जो आपके जीवन में प्रॉब्लम्स लेके आ रहे हैं। क्रिस्टल बॉल जिसको आप अपने एलिमेंट के अनुसार हैंग कर सकते हैं ताकि जोन के एनर्जीज को एक्टिव किया जा सके, यानी अगर वो जोन बैलेंस है उसके बाद भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तब क्रिस्टल बॉल यूज किया जाता है। इसी तरह क्रिस्टल पिरामिड फाइव एलिमेंट्स के यूज किए जाते हैं जो नेचुरल स्टोन से बनाए गए। फाइव एलिमेंट के टेप्स टॉयलेट्स को, एंट्रेंसेस को, किचन को बैलेंस करने के लिए यूज किया जाता है। कट्स को भी बैलेंस करने के लिए यूज किया जाता है। स्प्रिंग्स, यानी अगर आपके किसी जोन में कट है, एक्सटेंशन है या फिर स्टेयरकेस नेगेटिव डायरेक्शन में बनाए गए तब clockwise and anti clockwise spring use किए जाते हैं। स्टड्स यूज किए जाते हैं फाइव एलिमेंट एनर्जीज को बैलेंस करने के लिए, यानी अगर उस जोन में कट या एक्सटेंशन है आप यूज कर सकते हैं। वर्चुअल एंट्रेंसेस आपके positive Entrance ओपन करने के लिए, जैसे अगर आपका थ्री एंड फोर का Entrance नहीं आता है तब आप इन रॉड्स के द्वारा उन एनर्जीज को एक्टिव कर सकते हैं। इन्फिनाइट सिंबल वेस्ट डायरेक्शन में प्लेस किया जाता है, ब्रास का बनाया गया है जो आपके प्रॉफिट एंड गेन्स को रिप्रेजेंट करता है। इसी तरह वास्तु कॉम्पस यूज कर सकते हैं जिसमें वास्तु का पूरा इंफॉर्मेशन लिखा गया है, यानी हर जोन में क्या Benefits हैं, कौन से राशिज हैं, कौन से प्लैनेट्स हैं। इन एडिशन अगर पिरामिड्स की बात करें तो lead pyramid, aluminium pyramid, brass का, कॉपर का पिरामिड्स आप यूज कर सकते हैं एलिमेंट को एनहांस करने के लिए। अगर आपका साउथ वेस्ट में हैवीनेस नहीं है और आपका साउथ वेस्ट बहुत ओपन है तब लेड रिलेटेड आइटम यूज किया जाता है साउथ वेस्ट को हैवी करने के लिए। आपके जीवन में कोई भी क्वेश्चंस है कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए, आ, ये परसेंटेज क्या है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तब हम पेंडुलम्स के द्वारा आस्क कर सकते हैं जो ब्रास एंड क्रिस्टल्स में अवेलेबल है। पेंडुलम चार्ट आपके परसेंटेज को रिप्रेजेंट करता है, एनर्जीज को एक्टिव करता है, सेवन चक्रास को हेल्प करता है फाइंड आउट करने में कि कौन सा चक्र ब्लॉक है। तो हम ये पेंडुलम्स एंड पेंडुलम चार्ट के द्वारा फाइंड आउट कर सकते हैं। और अब Booster बेसिकली आपके ओवरऑल प्रोटेक्शन के लिए, नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट होने के लिए यूज किया जाता है। यानी सडनली अगर आपका कोई काम ब्लॉक हो जाता है तब ऑरा Booster के द्वारा आप उस चीज को क्लियर आउट कर सकते हैं। हेल्थ के लिए सबसे ज्यादा बेनिफिशियल है। इन एडिशन जो अशोक पिलर है ये गवर्नमेंट रिलेटेड सपोर्ट करता है, यानी ईस्ट में एंड नॉर्थ वेस्ट में ब्रास का अशोक स्तंभ रखा जाता है ताकि गवर्नमेंट सपोर्ट मिले। गवर्नमेंट रिलेटेड जो काम है या सिविल वर्क आप करते हैं, सिविल रिलेटेड पढ़ाई कर रहे हैं, एजुकेशन कर रहे हैं, तो उसमें भी अशोक स्तंभ आपको हेल्प करता है। इन एडिशन ब्रास के अलग अलग मूर्ति मिल जाएंगे, जैसे नंदी हो गया, कामधेनु हो गया, डीर हो गया, सूर्य हो गया, जो success and sun related energies को हेल्प करता है, डोमिनेशन हेल्प करता है। लोग आपको चाहना शुरू करें, आपकी जो वाइब्रेशंस है वो बॉस रिलेटेड हो। सन की एनर्जीज एक राजा की तरह है, इन एडिशन लायन आप यूज़ कर सकते हैं जो करेज बिल्डअप करता है। चीता आप यूज़ कर सकते हैं जो स्टॉक्स एंड शेयर्स के लिए हेल्प करता है एंड एक व्यक्ति में फुर्ती लेके आता है, यानी लेजीनेस को रिमूव करता है। ईगल विजन के लिए हो गया, स्वैन आपके लव एंड रोमांस के लिए हो गया, रेड हॉर्सेस आपके फाइनेंशियली हेल्प करता है, आदमी का brand and will power increase करता है, कैमल सपोर्ट के लिए यूज़ किया जा सकता है। अगर हम ऑयल्स में बात करें तो पॉजिटिव ऑयल्स, इविल आई यानी नेगेटिव एनर्जी ऑयल यूज़ कर सकते हैं प्रोटेक्ट होने के लिए। मनी अट्रैक्शन ऑयल हो गया, मनी मैग्नेट ऑयल Entrance के लिए, Toilet के लिए, किचन के लिए ऑयल्स यूज़ किया जाता है ताकि उन एनर्जीज को हम बैलेंस कर सके। अगर थोड़ा सा एडवांस बात करें तो जो देवता एक्टिवेशन है इसके लिए डिव्स आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप भूमि में इसे ड्रिल या इंस्टॉल नहीं कर सकते ड्रिल करके, तब आप देवता कार्ड्स यूज़ करके भी, यानी वॉल पे हैंग करके उसके नीचे उनका प्रसाद जो मेंशन्ड है वो रख कर भी देवतास को एक्टिव किया जा सकता है। लव बर्ड्स रिलेशनशिप के लिए यूज़ किया जा सकता है, यानी दो अलग अलग फिगर्स अवेलेबल है। इन एडिशन जो टॉर्टोइज है या जो स्वास्तिक है जो Positive energies को रिप्रेजेंट करते हैं, ये यूज़ किया जाता है। किचन बर्नर डिस्क, अगर आपका जो किचन है वो किसी गलत डायरेक्शन में आ जाता है, अग्नि कोण यानी साउथ ईस्ट डायरेक्शन में नहीं आता है, तब ग्रीन कलर या येलो कलर यूज़ करके बैलेंस किया जा सकता है। इन एडिशन जो एट डायरेक्शन जियोपैथिक रॉड्स है, ये वास्तु के अनुसार आपके हर एक दिशा के एनर्जीज को बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि मेन जो एनर्जी सोर्स है ये इन्हीं आठों दिशा के जो प्लैनेट्स हैं उनसे जुड़ा हुआ है, तो रॉड्स यूज़ करके हम उन्हें एक्टिव कर सकते हैं। इन एडिशन जो मैजिक सॉल्ट है जो फ्लोर क्लीनिंग के लिए, क्रिस्टल क्लीनिंग के लिए यूज़ किया जा सकता है। ऑरा स्कैनर्स या जो एल रॉड्स, ये एनर्जी सेंस करने के लिए, येस या नो के लिए, कोई भी काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और परसेंटेज के लिए कि कोई भी रेमेडी कितना परसेंट काम या इफेक्ट कर रहा है, इसके लिए हम एल रॉड्स या स्कैनर्स यूज़ करते हैं। क्रिस्टल्स में स्टार्ट करें तो सबसे आप पहले आते हैं पिरामिड्स, यानी नाइन प्लैनेट पिरामिड्स, अलग अलग क्रिस्टल के पिरामिड्स जो आपके nine planets and five elements को एनर्जाइज करते हैं। इसी तरह आते हैं जनरेटर्स जो फाइव एलिमेंट्स को हेल्प करता है बूस्ट करने के लिए। इन एडिशन ऑर्गेन पिरामिड्स आते हैं। ऑर्गेन पिरामिड्स बेसिकली अलग अलग क्रिस्टल्स को पिरामिड शेप में दिया गया है। लकी कॉइन्स आते हैं जैसे जिबो कॉइन्स हो गया, money attraction, success, health, relationship. In addition seven chakras, यानी सेवन चक्रास को एक्टिव करने के लिए आप ये कॉइन्स यूज कर सकते हैं, ये छोटे छोटे पिरामिड्स यूज कर सकते हैं। इसी तरह आते हैं एंजल्स, यानी seven chakra angels, seven chakra wands, तो अलग अलग बैंड्स आप यूज कर सकते हैं एनर्जीज को एक्टिव करने के लिए। रोज क्वार्ट्ज डक्स या लव बर्ड्स, इसी तरह शेप, हार्ट शेप और बहुत सारे पेंसिल्स, तो इन्हें भी हम यूज कर सकते हैं अपने आसपास Positivevibes को क्रिएट करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए। इन एडिशन क्रिस्टल्स को री एनर्जाइज करने के लिए selenite bowl, selenite plates and selenite bowl या बॉक्स, इस टाइप का आप यूज कर सकते हैं। सेलेनाइट बैंड्स भी अवेलेबल है, पेंडुलम्स अवेलेबल है क्रिस्टल के बनाए गए, जिसके द्वारा आप अपने जीवन में क्वेश्चंस कर सकते हैं कि ये आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, या फिर yes and no question. Five element crystal bowls जो आपके फाइव एलिमेंट्स को बैलेंस करने में हेल्प करता है। इसी तरह बहुत सारे क्रिस्टल क्रिस्टल के क्लस्टर्स अवेलेबल हैं जिन्हें हम यूज़ कर सकते हैं अपने ऑफिस टेबल में शो करने के लिए, आसपास पॉजिटिव अट्रैक्ट करने के लिए। Pyrite raw basically money attraction के लिए यूज़ किया जाता है। इसी तरह फैंसी ब्रेसलेट्स हो चुके हैं, अलग अलग पेंडेंट्स हो चुके हैं जिनके द्वारा आप वेयर कर सकते हैं। अगर आप कुछ रखना नहीं चाहते, कुछ वेयर करना चाहते हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। डायमंड्स, क्रिस्टल बॉल, ग्लोब्स, ये सब भी अवेलेबल है। इन एडिशन टम्बल्स भी हैं जैसे pyrite, hematite, sphatika, amethyst, lapis, selenite, howlite, tiger eye, green aventurine, yellow aventurine, citrine, citrine raw जो ओरिजिनल फॉर्म में। इन एडिशन बहुत सारे के मालाज मिल जाते हैं जिसके द्वारा आप इसे वेयर कर सकते हैं। मालाज बेसिकली अगर आप बैक साइड नोट करेंगे तो जिब्बू सिंबल दिया गया है, तो आप इसे पहन सकते हैं, वेयर कर सकते हैं। अब क्रिस्टल्स को क्लिनज करने के लिए जो सेलेनाइट बॉल है इसे हम यूज कर सकते हैं। क्रिस्टल रॉ यानी भूमि के अंदर आप रखना चाहते हैं कंस्ट्रक्शन से पहले तो उन्हें आप यूज कर सकते हैं। सॉल्ट, सॉल्ट बेसिकली क्रिस्टल को क्लीन करने के लिए बेल्स हम यूज कर सकते हैं, लॉक सॉल्ट लैंप यूज कर सकते हैं, भीमसेनी कपूर यूज कर सकते हैं। तो ये सारे प्रोडक्ट्स हैं क्रिस्टल्स रिलेटेड। तो हम पिरामिड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नाइन प्लैनेट पिरामिड्स आते हैं जो नाइन अलग अलग कलर्स के टोटल 91 पिरामिड्स हैं। यानी टॉप में एक पिरामिड है, उसके नीचे नाइन पिरामिड्स हैं, उसके नीचे 81 पिरामिड्स हैं, जो कॉम्बिनेशन से आपके प्लैनेट्स को एक्टिव करने के लिए यूज किया जाता है। इसी तरह विश बॉक्स पिरामिड हो गया जो आपके विशेष को फुलफिल करने के लिए हेल्प किया जाता है। कार पिरामिड हो गया जो व्हीकल प्रोटेक्शन के लिए है। बात यंत्र हो गया जो आपके Toilet किसी नेगेटिव डायरेक्शन में आ जाए तो उसे बैलेंस करने के लिए। नाइन प्लैनेट पिरामिड्स हो गए तो आपके नाइन एनर्जीज को एक्टिव करने के लिए जो ओवरऑल सक्सेस के लिए हेल्प करता है। इसी तरह पायरा चिप्स हो गए या स्मॉल पिरामिड्स हो गए जिन्हें आप अपने घर में यूज कर सकते हैं। In addition pyra strip, pyra staircase and pyra arrow, इनके द्वारा हम स्टेयरकेस को बैलेंस कर सकते हैं, जोन्स को कट कर सकते हैं एंड कट हुए यानी जो जोन कट है उसे बढ़ाने के लिए यूज किया जा सकता है। फाइव एलिमेंट पिरामिड्स जो फाइव एलिमेंट्स को स्ट्रेंथ क्रिएट करने के लिए हेल्प किया जाता है। पायरा एंगल यानी अगर आपका प्लॉट इरेगुलर शेप है तो उसे स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप में हेल्प किया जाता है इसके द्वारा। In addition bagua outside and bagua inside जो आपके Main door के लिए अंदर के ओवरऑल प्रोटेक्शन के लिए यूज किया जाता है। स्वास्तिक पिरामिड हो गया जो आप अपने Main door में यूज कर सकते हैं। वाटर पिरामिड हो गया यानी जिसमें आप पानी प्लेस करके सुबह उसे कंज्यूम कर सकते हैं, जो आप ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसी तरह फाइव इंच पिरामिड्स हो गए, बेमोआ पिरामिड हो गया, नाइन इंचेस पिरामिड हो गए जो आप ग्राउंड के अंदर डाल सकते हैं, घर के अंदर आप रख सकते हैं ताकि पिरामिड की जो एनर्जीज है वो फ्लरिश हो। इन एडिशन मेडिटेशन पिरामिड है जो मेडिटेशन करते समय हेल्प करता है। पेपर पिरामिड है जो मेडिटेशन में आप यूज़ कर सकते हैं। पिरामिड चिप्स हो गए, जनरेटर्स हो गए। जनरेटर्स बेसिकली आपके जो फाइव एलिमेंट्स हैं उन्हें और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए यूज़ किया जाता है। बागवा बांसुरी जो बेसिकली आपके पिलर्स एंड ऑल को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है, यानी बीम एंड पिलर अगर विजिबल है तब ये चीज़, तब बागवा बांसुरी यूज़ किया जाता है। क्रिस्टल पिरामिड्स जो बेसिकली अलग अलग क्रिस्टल्स के हैं, इन्हें हम यूज़ करते हैं एक्टिवेशन के लिए। इसी तरह जो नाइन क्रिस्टल पिरामिड्स है यानी जो नाइन प्लैनेट पिरामिड्स हो गए, या अलग अलग स्टोन के पिरामिड्स, उन्हें भी हम यूज़ कर सकते हैं। क्रिस्टल वांड हीलिंग के लिए यूज़ किया जाता है। Organ pyramids, organ pyramids basically combination है, जैसे Lakshmi pyramid, money attraction pyramid, wish fulfilment pyramid और अन्नपूर्णा पिरामिड, एजुकेशन पिरामिड, इन्हें हम यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह छोटे छोटे पिरामिड्स भी दिए गए। इसके साथ ब्रास में भी पिरामिड्स अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे ब्रास जियोपैथिक रॉड है, ब्रास पिरामिड्स हैं, थ्री लेयर पिरामिड्स है जो अलग अलग साइज में आपको मिल जाते हैं। ब्रास थ्री लेयर्स पिरामिड है, वुडन पिरामिड है, यानी अगर आपको लकड़ी का भी पिरामिड चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। कॉपर का पिरामिड अवेलेबल है। इसी तरह कॉपर ट्रायंगल, अष्ट पिरामिड और शंकु, ये भी मिल जाएगा। छोटे छोटे पिरामिड्स आपको चाहिए तो उसको भी आप डेकोर के लिए यूज़ कर सकते हैं। हेलिक्स आपको मिल जाएंगे। अलग structures of pyramid, pyramid strips जो मेटल्स के बनाए गए, जो कट्स, एक्सटेंशन, इन सबको यूज़ किया जाता है। स्वास्तिक एनर्जीज को पॉजिटिव करने के लिए Main door के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। पिरामिड शंकु जो बेसिकली आपका जो ब्रह्म स्थान है उसमें यूज़ किया जाता है एक्टिवेशन के लिए। और कैश बॉक्स पिरामिड जहाँ पे आप फाइनेंशियली यानी जो भी आपका कैश है उसे आप प्लेस कर सकते हैं। इसके अंदर मिरर्स हैं एंड रेड वेलवेट है। मिरर्स बेसिकली मनी को मल्टीप्लाई करने के लिए यूज़ किया जाता है एंड इसमें आप अपने कैश को रख सकते हैं। वैदिक रेमेडीज़ में सबसे पहले आते हैं इक्कत गणपति और इक्कत गणेशा, जिन्हें आप मंदिर में रख सकते हैं फॉर पूजा। इन एडिशन जो कॉपर Main door प्लेट है, इसे Main door को प्रोटेक्शन के लिए एंड किसी भी टाइप की दृष्टि या नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए यूज़ किया जाता है। नर्मदेश्वर, स्पेटिका, मर्क्यूरी, रुद्राक्ष, कॉपर के नेल्स, ये सब पूजा सामग्री और Main door पे लगाया जा सकते हैं। इन एडिशन जो कमल गट्टे हैं, यडमुरी बलमुरी है, ये सारी जड़ी बूटी हैं जो ओवरऑल आप लॉकर में या पूजा करते समय आप हवन में भी यूज़ कर सकते हैं। इन एडिशन जो मर्क्यूरी रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, जैसे श्री यंत्र हो गया, कुबेरा, गणेशा, शिवलिंग, नंदी, ये सभी आज आप पूजा रिलेटेड आप यूज़ कर सकते हैं। श्री यंत्र आप मंदिर में प्लेस कर सकते हैं फॉर वेल्थ रिलेटेड के लिए। इसी तरह पूजा रिलेटेड और भी बहुत सारे के सामान मिल जाते हैं। नागमणि बेसिकली मंदिर में रखा जाता है आपके विश रिलेटेड एनर्जीज को जनरेट करने के लिए। कुछ पॉजिटिव हीलिंग सिंबल्स हैं। ब्रह्मस्थान के लिए ब्रह्मस्थान प्लेट और पंच प्रतिमा यूज़ किए जाते थे कि फाइव एलिमेंट्स बैलेंस हो। इन एडिशन जो भीम सैनी कपूर है, ओवरऑल प्योरीफिकेशन के लिए यूज़ किया जा सकता है। अगर देवतास की बात करें तो देवता कार्ड्स आते हैं, यानी हर देवता कोई ना कोई बेनिफिट से रिलेटेड है और उनका प्रसाद जो मेंशन किया गया है यूज़ करने से देवता एक्टिवेट हो जाते हैं, उनसे रिलेटेड बेनिफिट्स मिलने शुरू हो जाते हैं। इसी तरह अगर हम श्री पलनी उड में बात करें तो श्री चक्रा और श्री यंत्र यूज़ किया जाता है मंदिर में। यंत्रास जो होते हैं बहुत सारे वैरायटीज़ में मिल जाते हैं, चाहे वो फ्रेम रिलेटेड यंत्रास हो वो भी मिल जाएंगे।
और ब्रास के, कॉपर के यंत्र, ये सब आपको मिल जाएंगे। इन एडिशन रुद्राक्ष की बात करें तो वन फेस से ट्वेंटी वन फेस तक और नेपाली रुद्राक्ष ये सब मिल जाएंगे। यंत्रास विथ फ्रेम चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। यंत्रास बेसिकली टू इंचेस, थ्री इंचेस, सिक्स इंचेस में अवेलेबल है, जिसमें मोर देन फिफ्टी वेराइटीज़ यानी आपके health, wealth, business, job, career, संतान गोपाल, कंसीविंग के लिए सब के लिए यंत्रास दिए जाते हैं जो आप अपने पॉकेट में या पूजा रूम में रख सकते हैं। इसी तरह गोल्ड रिलेटेड या जो कुबेर यंत्र है कॉपर में, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। श्री यंत्र कॉपर में भी अवेलेबल है। त्रिशूल ओम स्वास्तिक आपके Main door पे यूज़ किया जाता है। जो मंजूषा बॉक्स है ये ओवरऑल फॉर्च्यून के लिए आप लॉकर में, ब्रह्म स्थान में आप प्लेस कर सकते हैं। इन एडिशन जो नवग्रह वुड है इसे आप हवन के समय यूज़ कर सकते हैं बर्न करने। रेमेडीज़ में सबसे पहला आता है हेलिक्स। हेलिक्स बेसिकली जो north east, north west, south east, south west directions है, अगर आपके प्लॉट में वहाँ पे कट्स या एक्सटेंशन है तब ये तीन अलग अलग साइजेस के हेलिक्स यूज़ किया जा सकता है एनर्जीज को बैलेंस करने के लिए। इन एडिशन जो north, south, east, west directions है, अगर वहाँ पे कट या एक्सटेंशन है तब इस टाइप के हेलिक्स यूज़ कर सकते हैं। Generators basically five element energies को बैलेंस करने के लिए यूज़ किया जाता है। अलग अलग टाइप के यंत्रास भूमि के अंदर, भूमि पूजा में, नींव पूजा में, चौखट पूजा में लगाए जाते हैं ताकि वाइब्रेशंस पॉजिटिव हो। इसी तरह वास्तु पुरुष, लैब्रियथ, जियो सिंबल एनर्जीज को एम्पलीफाई करने के लिए जनरेटर ब्रह्मस्थान में लगाया जाता है। अगर वहाँ पे कट्स या एक्सटेंशन हो या ब्रह्मा की एनर्जी से अगर नेगेटिव है तब इसे यूज किया जा सकता है। इसी तरह पॉजिटिव सिंबल्स एंड अलग अलग स्वास्तिक के सिंबल्स भूमि पूजा में और ब्रह्मस्थान में यूज किया जाता है। इन्फिनिटी सिंबल वेस्ट डायरेक्शन में प्लेस किया जाता है ताकि आपके जो प्रॉफिट्स एंड गेन्स हैं उसे इंक्रीज किया जा सके। इसी तरह अष्टकोण पिरामिड, कॉपर ट्रायंगल और शंकु भूमि पूजा में डाले जाते हैं। कॉपर के पिरामिड्स, एल्यूमिनियम के pyramids, lead pyramid and lead related objects आप वेस्ट डायरेक्शन में एंड साउथ वेस्ट डायरेक्शन में रख सकते हैं ताकि साउथ वेस्ट आपके घर का भारी हो। इसी तरह अलग अलग टाइप के पिरामिड्स आप वास्तु में यूज कर सकते हैं एनर्जीज को एम्पलीफाई करने के लिए, जो टोटल इक्यानवे पिरामिड्स आते हैं। इसी तरह वज्र जो ईस्ट डायरेक्शन में प्लेस किया जाता है किंग रिलेटेड एनर्जीज को एक्टिव करने के लिए। चौकुरे जो एक हीलिंग सिंबल है। फाइव एलिमेंट स्टड्स जो बेसिकली फाइव एलिमेंट्स को बैलेंस करने के लिए भूमि में इंस्टॉल किए जाते हैं। देवता डिव्स जो बेसिकली देवता एनर्जीज को एक्टिव करने के लिए एंड बैलेंस करने के लिए प्लॉट के अंदर डाले जाते हैं। कॉपर पिरामिड्स हो गए, अलग अलग स्ट्रक्चर्स हो गए मेटल्स के पिरामिड, जिनके द्वारा आप एनर्जीज को, यानी अगर आपके प्लॉट में कट या एक्सटेंशन है तब वास्तु में ये यूज किया जाता है। इसी तरह ब्रास का स्वास्तिक हो गया, एट डायरेक्शन जियोपैथिक रॉड्स जो एट डायरेक्शंस को बूस्ट करते हैं। पिरामिड जियोपैथिक रॉड, अगर आपकी जियोपैथिक लाइन बहुत पावरफुल है तब पिरामिड रॉड यूज किया जाता है। इन एडिशन जियोपैथिक रॉड, पितृदोष, पिशाच दोष, काल सर्प दोष, बंधन दोष, I R and UV radiations वाले रॉड, अगर आपके प्लॉट में ये रेडिएशंस डिडक्ट होते हैं तभी सिचुएशन में ये रॉड यूज किया जाता है बैलेंस करने के लिए।
Main door plate जो आपके Main door प्रोटेक्शन के लिए यूज किए जाते हैं। इसी तरह पिरामिड प्लेट हो गया, भूमि यंत्र जो भूमि पूजा में आप अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं ग्राउंड में। इन एडिशन ब्रास स्वास्तिक जो आपके Main door पे आप हैंग कर सकते हैं। नवग्रह प्लेट जो भूमि पूजा में, वास्तु पूजा में या ब्रह्म स्थान में डाले जाते हैं, जो नाइन प्लैनेट के सेमी प्रीशियस स्टोन्स हैं जो नाइन प्लैनेट्स को एक्टिव करने में आपको हेल्प करते हैं। इन एडिशन ग्राउंड एक्टिवेशन के समय आप अलग अलग यंत्रास यूज कर सकते हैं जो नाइन प्लैनेट्स को रिप्रेजेंट करता है। Nine planet crystal pyramids use कर सकते हैं क्योंकि पिरामिड्स 108 टाइम्स इन एनर्जीज को इंक्रीज करता है। जेमस्टोन्स यूज कर सकते हैं। ब्रह्मस्थान नाभि जो ब्रह्मस्थान में प्लेस किया जाता है। मंजूषा बॉक्स जो ब्रास का बनाया गया एंड अंदर इनसाइड पूजा सामग्री प्लेस किए गए, यानी total 56 variety of products fill किए गए जिसका डिटेल मेंशन किया गया है। ये बेसिकली जहाँ पे भी आप प्लेस करते हैं ओवरऑल वेलफेयर के लिए, हेल्थ, वेल्थ, फाइनेंशियल के लिए यूज किया जाता है। मेटल Strip हो गए जो फाइव एलिमेंट को बैलेंस करने के लिए यूज किया जाता है। नेचुरल स्टोन्स हो गए जो प्लैनेट एक्टिवेशन के लिए आप उन भूमि में इंस्टॉल कर सकते हैं। इन एडिशन स्कैनर्स यूज कर सकते हैं जो आपको ग्राउंड लेवल एनर्जीज के बारे में बताता है। आपके जीवन में जो क्वेश्चंस है कि वही हो सकता है, नहीं हो सकता है, येस या नो, उसके लिए आप यूज कर सकते हैं। परसेंटेज के लिए कि कोई काम करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, भूमि के नीचे एनर्जीज पॉजिटिव है या नेगेटिव, इन्हें चेक करने के लिए स्कैनर्स यूज किए जाते हैं। बूस्टर्स में सबसे पहले आता है aura booster. Aura booster basically आपके सराउंडिंग को पॉजिटिव करने में, किसी भी टाइप की दृष्टि, नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्शन में एंड हेल्थ रिलेटेड क्योर होने के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। इसी तरह आता है बिजनेस Protector जो आप अपने घर के नॉर्थ डायरेक्शन में प्लेस कर सकते हैं for more business opportunities, client footfall. Health protector basically health recovery के लिए आप नॉर्थ ईस्ट में प्लेस कर सकते हैं। Marriage booster, marriage related issues आ रहे, शादी में डिले हो रहा है, सही लाइफ पार्टनर मिल, नहीं मिल रहा है, तब साउथ ईस्ट में प्लेस किया जा सकता है। जॉब Protector, जॉब में प्रमोशन के लिए, जो ओवरऑल कलीग्स है या जो आपके बॉस है उसके साथ अच्छा फेवर क्रिएट करने के लिए आप नॉर्थ में प्लेस कर सकते हैं। इसी तरह मनी Protector साउथ ईस्ट में प्लेस किया जाता है, मनी रिलेटेड अपॉर्चुनिटीज जनरेट करने के लिए, cash and sales, sales and purchase और इंक्रीज करने के लिए। Property sale protector, property purchase करने के लिए, प्रॉपर्टी सेल करने के लिए, दोनों के लिए यूज किया जाता है, वेस्ट डायरेक्शन में रखा जाता है। रिलेशनशिप Protector आपके संबंधों को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए, बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए। लोन Protector आपके बेसिकली लोन या फिर जो डेप्थ है उसे कम करने के लिए नॉर्थ वेस्ट में प्लेस किया जाता है। कार Protector कार प्रोटेक्शन के लिए यूज किया जाता है। इन एडिशन जो लीगल इश्यूज है उसको सॉल्व करने के लिए लीगल Protector आप यूज कर सकते हैं विथ यंत्रा, यानी हर Protector को यंत्रा के साथ आपको प्लेस करना है ताकि वो एक्टिव हो। एजुकेशन Protector बच्चों की पढ़ाई के लिए, जो मेमोरी पावर एंड फोकस है उसे बिल्ड करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए एजुकेशन Protector यूज किया जाता है। इसे आप स्टडी टेबल पे प्लेस कर सकते हैं या फिर जो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है वहां पे रख सकते हैं। संतान गोपाल Protector बेसिकली अगर आपके चाइल्ड रिलेटेड इश्यूज आ रहे हैं, फर्टिलिटी में प्रॉब्लम आ रहा है, मिसकैरेज हो रही है, उसमें आप यूज कर सकते हैं। रूम Protector ओवरऑल किसी नेगेटिव जोन को बैलेंस करने के लिए यूज किया जा सकता है अगर वहां पे रूम है तो। दृष्टि Protector किसी भी टाइप की दृष्टि, नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए।
इसी तरह जो मांगलिक दोष Protector है, अगर आपको है तो साउथ में प्लेस किया जाता है विथ यंत्रा, ताकि वो वाइब्रेशंस कुछ हद तक कम हो एंड आपको उससे रिलीफ मिल सके। इसी तरह काल सर्प दोष Protector एंड पितृ दोष Protector भी यूज किए जाते हैं विथ यंत्रा, ताकि उन दोषों की जो एनर्जीज हैं उन्हें कम किया जा सके। ये सारे Booster के बेसिकली बॉक्सेस पे डायरेक्शंस, डिग्रीज ये सब मेंशन्ड है विथ हीलिंग सिंबल्स, तो आप इनके पर्टिकुलर दिशाओं में रख सकते हैं। रेमेडीज में सबसे पहले आते हैं एजुकेशन टावर्स, जिन्हें आप बच्चों के स्टडी टेबल पे प्लेस कर सकते हैं ताकि उनका जो फोकस एंड कॉन्सेंट्रेशन है ये Feng Shui के अनुसार उन्हें सपोर्ट मिले। इन एडिशन क्रिस्टल टॉर्टोइज आप नॉर्थ डायरेक्शन में प्लेस कर सकते हैं ताकि जो विश फुलफिलमेंट है या बिजनेस अपॉर्चुनिटीज है वो आपको ज़्यादा मिले। क्रिस्टल टॉर्टोइज हो गए बेसिकली फाइव एलिमेंट्स के, ताकि आप फाइव एलिमेंट एनर्जीज को एनहांस कर सकें। इन एडिशन जो टर्किश आई है, इनके की चेन फॉर्म में आप अपने होम रिंग, होम कीज हो गए, कार कीज हो गए, इनमें आप हैंग कर सकते हैं ताकि ओवरऑल जो दृष्टि या नज़र है उससे आपको एक प्रोटेक्शन मिले। इन एडिशन वज्र आप यूज़ कर सकते हैं ताकि शत्रु विजय और जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं आप उन सबसे टॉप हो सके एंड उन उनसे रिलेटेड नेगेटिव एनर्जीज कभी आपको प्रॉब्लम ना क्रिएट करें। बुद्धा आप यूज़ कर सकते हैं पीस ऑफ माइंड के लिए। इन एडिशन और भी अलग अलग डिजाइन्स हैं जो ओवरऑल हेल्थ, वेल्थ, प्रॉस्पेरिटी के लिए यूज़ किया जाता है। टर्किश आई यूज़ किया जाता है आपके घर में ताकि घर को ओवरऑल प्रोटेक्शन मिल सके किसी भी दृष्टि या नेगेटिव एनर्जीज के कारण जो फैमिली मेंबर्स की हेल्थ है उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। सो, इसी तरह अलग अलग डिज़ाइंस अवेलेबल हैं जिन्हें आप ओवरऑल अपने घर में यूज़ कर सकते हैं प्रोटेक्शन के लिए फ्रॉम द नेगेटिव एनर्जीज। इसी तरह फुक्सलुक शाह हो गया Feng Shui में, फायर बॉल हो गया फायर एनर्जीज को एनहांस करने के लिए, क्रिस्टल ग्लोब आ जाता है फॉरेन रिलेटेड अचीवमेंट्स के लिए, यानी फॉरेन सेटलमेंट या फिर फॉरेन हायर एजुकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। क्या आउल यूज़ किया जाता है ताकि दृष्टि से आप बच सकें एंड जो अपॉर्चुनिटीज एंड वेल्थ को आप अचीव कर सकें। इन एडिशन जो फ्रॉग्स है Feng Shui में वो बेसिकली आपके सेविंग्स के लिए यूज़ किया जाता है। लव बर्ड्स हो गए आपके ओवरऑल रोमांस, लव लाइफ के लिए। चीता यूज़ किया जाता है शेयर मार्केट के लिए एंड जो भी आप काम करते हो उसके ओवरऑल जो रिजल्ट्स हैं वो आपको जल्दी अचीव हो, एक फुर्ती मिल सके। इन एडिशन लायन यूज़ किया जाता है ताकि आपका विल पावर, कॉन्फिडेंस एंड जो लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं वो एनहांस हो। Feng Shui डॉग्स यूज़ किए जाते हैं ताकि आपके घर को एक प्रोटेक्शन मिल सके, Main door को प्रोटेक्ट किया जा सके, सुरक्षा किया जा सके। फिशेस का यूज़ किया जाता है वेल्थ प्रॉस्पेरिटी के लिए। इसी तरह ड्रैगन्स हो गया जो आपके ओवरऑल फैमिली को वेल बीइंग के लिए यूज़ किया जाता है। गोल्डन हॉर्सेस यूज़ किए जाते हैं वेस्ट डायरेक्शन में विश फुलफिलमेंट के लिए, अच्छे रिजल्ट्स गेन करने के लिए। टॉर्टोइज अपॉन टॉर्टोइज यूज़ किए जाते हैं ताकि जनरेशन रिलेटेड कभी कोई प्रॉब्लम ना आए एंड ओवरऑल हेल्थ के लिए भी यूज़ किया जाता है।
कम कम कैट यूज़ किया जाता है और ज़्यादा क्लाइंट्स फुटफॉल अट्रैक्ट करने के लिए। इसी तरह बुद्धा यूज़ किया जाता है हैप्पीनेस के लिए एंड मनी बोट यूज़ किया जाता है फाइनेंशियल गेन्स के लिए, यानी जो वेल्थ अट्रैक्शन है उसके लिए मनी बोट यूज़ किया जाता है। बागवा बांसुरी यूज़ किया जाता है अगर कोई पिलर्स या बीम विजिबल है और उनके नेगेटिव एनर्जीज आपके कामों में ब्लॉकेजेस लेके आ रहे हैं या नेगेटिव वाइब्स लेके आ रहे हैं, तब इसे प्रोटेक्ट करने के लिए बागवा बांसुरी यूज़ किया जाता है। इसी तरह तारा देवी हेल्थ रिलेटेड हो गया, क्रिस्टल डायमंड्स आप अपने ऑफिस टेबल के आसपास प्लेस कर सकते हैं for more client attraction. Dragons basically success हो गया। जो लाफिंग बुद्धाज हैं ये अलग अलग सिंबल्स रिप्रेजेंट करते हैं for good prosperity, health, wealth, children, success and satisfaction related. इसी तरह वाइट हॉर्स आप यूज़ कर सकते हैं। एंड जो हैंगिंग्स हैं ये ओवरऑल लक एंड प्रॉस्पेरिटी के लिए जो आपके मेन डोर्स हैं इन पे आप हैंग कर सकते हैं, जैसे क्रिस्टल ट्री आ जाता है एंड मनी ट्री आ जाता है, क्रिस्टल लोटस आ जाता है फॉर वेल्थ अट्रैक्शन, जिन्हें आप एज अ शो पीस अपने ऑफिस टेबल पे प्लेस कर सकते हैं, जो बाकी जो वाइब्रेशन है उसे पॉजिटिव करें। ओवरऑल क्रिस्टल क्लिंस के लिए, बॉडी क्लिनजिंग के लिए Om bell and musical bell use किया जाता है ताकि इसमें आप क्रिस्टल्स को क्लींस कर सके। अपने जो ब्रेसलेट है उन्हें भी क्लीन करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इस जैसा साउंड थेरेपी खुद के बॉडी क्लींस के लिए भी Feng Shui के अनुसार यूज़ किया जाता है। सो मालास में स्टार्ट करें तो सबसे पहले आता है जेड ग्रीन स्टोन, जो बेसिकली बिजनेस के लिए, क्लाइंट्स फुटफॉल के लिए, बड़े टेंडर्स को अचीव करने के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है, यानी ओवरऑल बिजनेस के लिए, कम्युनिकेशन के लिए एंड जिस व्यक्ति का ड्राइवर या कंडक्टर नंबर फाइव है उसके लिए बहुत ऑस्पिशियस है। फिर आता है रोज क्वार्ट्ज माला। रोज क्वार्ट्ज बेसिकली शुक्र से जुड़ा हुआ है, यानी वीनस प्लैनेट से जुड़ा हुआ है, यानी आपके जीवन में जो लग्जरी है, पैसा है, ऐशो आराम है, ग्लैमर है, ये शुक्र से जुड़ा हुआ है। तो इस माला को चैंट करने से, रोज क्वार्ट्ज यूज करने से तो वीनस की जो एनर्जीज है वो एक्टिव होते हैं और ज़्यादा आपके जीवन से कनेक्ट हो पाते हैं। इन एडिशन जो पिंपल्स है या स्किन रिलेटेड इश्यूज है उनके लिए भी रोज क्वार्ट्ज की माला से चैंट करना बहुत ऑस्पिशियस माना जाता है। फिर आता है एमेथिस्ट, जो हमारे क्राउन चक्र से जुड़ा हुआ है, यानी जो हमारा ब्रेन रिलेटेड एबिलिटीज है, नॉलेज है, ज्ञान है, विजडम है, विजन है, इन सबको एक्टिव करने के लिए एमेथिस्ट सबसे बेस्ट माना जाता है। ये सैटर्न से जुड़ा हुआ है, तो आपके जीवन में जो बड़े प्रॉफिट्स हैं उनको भी अचीव करने के लिए एमेथिस्ट बहुत हेल्प करता है। मेन ये आपकी मेमोरी पावर को बूस्ट करने के लिए यूज किया जाता है। फिर आता है रेड कॉरल, जो मंगल से जुड़ा हुआ है, confidence and will power increase करता है। टोपाज माला जो गुरु के लिए यानी जुपिटर प्लेनेट के लिए सबसे one of the best stone है, यानी आपके नॉलेज, विजडम एंड जो बुद्धि है यानी मेमोरी पावर है उसके लिए बेस्ट है। जितने भी कंसल्टेंट्स हैं जो किसी को एडवाइस करते हैं उनके लिए टोपाज माला चैंट करना या वेयर करना सबसे बेस्ट माना जाता है। इसी तरह आता है सुलेमानी हकीक, जो किसी भी टाइप के काला जादू, ब्लैक मैजिक से बचने में आपको हेल्प करता है। पायराइट बेसिकली मनी अट्रैक्शन के लिए सबसे बेस्ट है। रेड एवेंचराइन जो आपके सैक्रल चक्र से जुड़ा, यानी उस चक्र रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स है तो आप इसे चैंट कर सकते हैं। ये मंगल से जुड़ा हुआ है, सो मार्स रिलेटेड एनर्जीज के लिए, अग्रेशन के लिए, पावर के लिए एंड जो लेजीनेस है उससे बाहर निकलने के लिए रेड एवेंचराइन सबसे बेस्ट है। इसी तरह पेरीडॉट आता है, टाइगर आई आई है। टाइगर आई बेसिकली आपके अंदर विल पावर, कॉन्फिडेंस ये सब बूस्ट करता है। इन एडिशन जो रिसर्च रिलेटेड काम है उसको और अच्छे करने के लिए टाइगर आई सबसे ज़्यादा सपोर्टिव है। अगर हम फिरोजा की बात करें तो फिरोजा में दो ऑप्शंस आपके पास मिल जाते हैं। फिरोजा बेसिकली क्या है, गुड लक के लिए, यानी आपके जीवन में जो किस्मत है उसे एक्टिव करने के लिए फिरोजा स्टोन सबसे बेस्ट है। इसी तरह एमेथिस्ट का एक और वैरायटी मिल जाता है ग्रीन एवेंचराइन, जो बिजनेस के लिए, व्यापार के लिए सबसे बेस्ट है। एंड जो कम्युनिकेशन पावर है, यानी जब आप किसी क्लाइंट से बात करते हैं तो जो कन्विंसिंग पावर है उसे भी स्ट्रॉन्ग करने के लिए बेस्ट है, यानी जो सेल्स रिलेटेड मार्केटिंग करते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट स्टोन माना जाता है। इसी तरह रेड जैस्पर है जो सन के लिए सबसे बेस्ट है, यानी सूर्य के वाइब्रेशंस को एक्टिव करने के लिए, आपके अंदर डोमिनेशन एंड पावर क्रिएट करने के लिए रेड जैस्पर सबसे बेस्ट माना जाता है। सिट्रिन के दो क्वालिटीज आपको मिल जाते हैं, दोनों ही जुपिटर प्लैनेट यानी गुरु ग्रह को एक्टिव करता है। यानी जब भी आप कुछ सीखते हैं तो जल्दी से जल्दी आप उस चीज़ को अपने लाइफ में ग्रास्प कर लें। लंबे समय के लिए जो मेमोरी है उसे भी बढ़ाने के लिए सिट्रिन सबसे बेस्ट माना जाता है। इसी तरह black tourmaline with reiki symbols है। सेलेनाइट बेसिकली किसी भी टाइप की दृष्टि के लिए या बॉडी प्यूरिफिकेशन के लिए, समटाइम्स दृष्टि के कारण आपको हेल्थ इश्यूज आते हैं, काम करते करते काम रुक जाते हैं, तब सेलेनाइट सबसे बेस्ट माना जाता है। इस तरह लेपिस लाजुली जो थ्रोट चक्रा के लिए, यानी जो व्यक्ति सिंगर्स हैं, पब्लिक स्पीकर्स हैं, स्पीच देते हैं तो उनके लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। ये थ्रोट चक्रा को एक्टिव करने में हेल्प करता है। मूनस्टोन माला बेसिकली चंद्र रिलेटेड है, यानी किसी को नींद में प्रॉब्लम आ रही है, इंसोमेनिया है, उसके लिए यूज किया जाता है। ब्लू सफायर स्टोन है, हेमाटाइट माला है। हेमाटाइट बेसिकली आपकी दृष्टि नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए बेस्ट माना जाता है। इसी तरह ब्लड स्टोन माला है जो ब्लड रिलेटेड कैंसर या ब्लड इश्यूज के लिए सबसे बेस्ट है। मूनस्टोन माला बेसिकली चंद्र रिलेटेड वाइब्रेशंस को एक्टिव करता है, यानी जो चंद्र के एनर्जीज उन्हें और ज़्यादा एनहांस करने के लिए मूनस्टोन सबसे बेस्ट माना जाता है। इसी तरह सोडा लाइट माला है, ट्रिपल प्रोटेक्शन माला है। ट्रिपल प्रोटेक्शन बेसिकली जितने भी कंसल्टेंट्स हैं, चाहे वो एस्ट्रोलॉजर्स हो, वास्तु कंसल्टेंट्स हो, मेडिकल डॉक्टर्स, उनके लिए सबसे बेस्ट है, ताकि क्लाइंट को कंसल्ट करते समय उनकी जो नेगेटिव एनर्जीज हैं वो हमें लाइफ में प्रॉब्लम ना क्रिएट करे, तो उसके लिए ट्रिपल प्रोटेक्शन माला सबसे बेस्ट है। इसी तरह लावा है जो बॉडी में हीट क्रिएट करता है, यानी जिस व्यक्ति cold, cough, sinus related issues है उनके लिए लावा सबसे बेस्ट है एंड हेल्थ रिलेटेड के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। स्मोकी क्वार्ट्ज दृष्टि नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए, ब्लैक टर्मलिन बेसिकली काला जादू या नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए यूज किया जाता है। पेरीडॉट बिजनेस के लिए सबसे बेस्ट है, स्ट्रैटेजीज के लिए सबसे बेस्ट है एंड ओवरऑल शांति यानी पीस के लिए भी सबसे अच्छा माना जाता है। इसी तरह सालीग्राम हो गया, क्रिस्टल मारा हो गया प्योरिफिकेशन के लिए। अगर आपको कॉम्बिनेशन में चाहिए तो टाइगर आई विथ मोती आपके पास मिल जाता है। सेवन चक्रा माला बेसिकली सेवन चक्रास को एक्टिव करने के लिए, उनके वाइब्रेशंस को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि जब सेवन चक्रा एक्टिव हो जाते हैं, बैलेंस हो जाते हैं, तो आपके जीवन में जो चीज आप चाहते हैं वो सब अट्रैक्ट होना शुरू हो जाता है, आपके पास मिलना शुरू हो जाता है। इसी कारण सेवन चक्रास आपके शरीर में बैलेंस होना ज़रूरी है, तो आप इस माला में चैंट कर सकते हैं या फिर इसे वेयर कर सकते हैं। स्मॉल बीड्स में चाहिए तो rose quartz, blue sapphire and स्पेटिका आपको मिल जाते हैं। मोती बेसिकली चंद्र रिलेटेड एनर्जीज को एक्टिव करने के लिए, रेड कॉरल आपकी मंगल एनर्जीज को एक्टिव करने के लिए, एंड जो नवग्रह स्टोन्स हैं ये ओवरऑल नाइन प्लैनेट्स को बैलेंस करने के लिए यूज किया जाता है। अगर पूजा के लिए आपको और चाहिए तो जैसे तुलसी माला हो गया, वुड रिलेटेड मालाज हो गए, वैजंती माला, रुद्राक्ष माला, मैग्नेटिक माला जो ब्लड रिलेटेड हेल्प करता है, इसी तरह गुलगंजी, रुद्राक्ष स्पेटिका, हल्दी माला, कमल गट्टे, ये सारे मालाज आप पूजा करते समय इन्हें चैंट कर सकते हैं। अगर आपको जिब्बू माला चाहिए, इन एडिशन अगर आप जिब्बू के साथ कोई माला चाहते हैं तो उसके लिए सबसे बेस्ट है ईविल आई माला, यानी किसी भी टाइप की दृष्टि, नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट करने के लिए। जो कंसल्टेंट्स हैं उनको नेगेटिव वाइब्रेशन से बचने के लिए सबसे बेस्ट है। इसी तरह सक्सेस जिब्बू माला, यानी कोई भी काम करते समय जो सक्सेस एनर्जीज है वो हमेशा आपके साथ रहें, उसके लिए जिब्बू माला सबसे बेस्ट है। हेल्थ एंड इम्यूनिटी आपके रिकवरी के लिए, ओल्ड एज के लिए एंड जो बॉडी पेन्स हैं उसे रिलीफ के लिए यूज किया जाता है। मनी अट्रैक्शन यानी मनी ब्लॉक होना, डेब्ट्स पे लोन क्लियर के लिए या वेल्थ अट्रैक्शन के लिए सबसे बेस्ट है। मैरिज एंड रिलेशनशिप, बेसिकली आपके मैरिज रिलेटेड कनेक्शंस बिल्ड करने के लिए, सही लाइफ पार्टनर जोड़ने के लिए एंड आपका जो फैमिली गेट टुगेदरिंग्स हैं उनको फ्रूटफुल बनाने के लिए सबसे बेस्ट है। इसी तरह बिजनेस एंड जॉब है जो client opportunities and client footfall के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। जिबू माला बेसिकली एक क्रिस्टल की माला है जिसपे जिबू का स्टोन दिया गया, यानी दोनों के कॉम्बिनेशन है जो भी बेनिफिट्स मेंशन्ड है वो आपके जीवन में एक्टिव हो जाते हैं ताकि आपको उनसे रिलेटेड कभी प्रॉब्लम्स ना आए, कभी मिसिंग फील नहीं होना चाहिए। सो, इस तरीके से अलग अलग मालाज हैं जिनको आप चैंट कर सकते हैं, वेयर कर सकते हैं ताकि उनकी वाइब्रेशंस आपके साथ हमेशा रहे।
और अगर आपको इन वास्तु रेमेडीज की रिक्वायरमेंट है तब आप नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको अपने घर का नक्शा वास्तु के अनुसार करेक्शन करवाना है तब आप नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पर अपना प्लान सेंड कर सकते हैं। करेक्शन करने के बाद जो सारे रेमेडीज हैं वो हमारे शोरूम में आपको मिल जाएंगे। और अगर आपको वास्तु क्लासेस में इंटरेस्टेड है, यानी ये जो वास्तु के एनर्जीज है, ये वास्तु की जो टेक्निक्स है, कैसे हम इन्हें यूज कर सकते हैं ताकि हमारे जीवन में जो प्रॉब्लम्स है, जो ऑब्स्टिकल्स है, उन सबसे हम रिमूव कर सके, ओवरकम कर सके एंड इन एडिशन जो हमारी विशेष है उसे फुलफिल करने के लिए कौन से डायरेक्शंस रिस्पॉन्सिबल है। इन एडिशन 350 प्लस रेमेडीज, 45 देवताज एंड बेसिक से एडवांस तक कंप्लीट इस कोर्स में सिखाया जाता है। और अधिक इन्फॉर्मेशन के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं या फिर नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
हमारे शोरूम में आपको वास्तु के 2000 प्लस प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे कि रेडियम टेप और Strip, संपूर्ण वास्तु ज्ञान चक्रा, हेलिक्स, ऑरा Booster, एजुकेशन और बिजनेस Protector, प्रॉपर्टी सेल और हेल्थ Protector, Toilet, किचन और Main door प्रोटेक्टर्स, लकी कार्ड्स और पायरा कार्ड्स। आपको 200 प्लस वैरायटी के ब्रेसलेट्स हमारे शोरूम में मिल जाएंगे, चाहे वो सिंगल बीड्स या फिर कस्टमाइज्ड या फिर सिल्वर में बनाया गया हो। Geopathic rods, semi precious stones, pendulum, healing products जैसे कि tumbles, chips, crystal stones, ball, Mala, seven chakra products और कैश बॉक्स पिरामिड्स।
मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। लाइक और शेयर जरूर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।